Assalamualaikum Welcome to StudentTube आज के इस लेक्चर में चप्र सेवन आइकॉम पार्ट वन बिजिनस में बुके शाहिद जमार की चप्र है मैट्रस इंडिटर्मिनेंट कुछ यह हमारे पास 7.80 एक्वेशन को हमने क्रेमर जूल के मदद से सॉल्फ करना है तो सबसे पहले हम दी लिख लेते हैं द 1, 3, a2, 4, b1 is minus 2 and b2 is 2 ठीक है देन, dx उसमें होता है c1 and c2 पहले, so minus 6 and minus 1 आ गया और फिर b1 and b2, so minus 2 and 2 फिर होता है dy इसमें होता है a1 and c1, so 3, 4, minus 6 and minus 1, so पहले define करेंगे, तो d क्या है हमारे पास, d find करेंगे, तो d में 3 multiply by 2 minus 4 multiply by minus 2, 3 to the 6 minus minus plus 4 to the 8, so 8 और 6, 14, ठीक है, फिर इसके बाद, dx find करना है, तो dx के लिए minus 6 multiply by 2 minus, फिर minus minus plus हो जाएगा, बलके यहाँ पर minus 2 multiply by minus 1, so minus 6 2s are 12, minus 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 plus 2 1s are 2, so यह हो गए 14, minus का, ठीक है, फिर है dy, तो इसमें भी यह होगा, 3 multiply by minus 1, minus 4 multiply by minus 6, 3 1s are 3, minus minus plus, 4 6 are 24, so 24 minus 3, 21, so now x की वैल्यू के लिए, dx upon d, and y की वैल्यू के लिए, dy upon d, so dx है हमारे पास minus 14, d है हमारे पास 14, इसी तरहाँ dy है, 21, and d है 14, so 14 वन्जा 14, 14 वन्जा 14, यहाँ पर आगया 1, minus का, और फिर यहाँ पर, 7 2s are 14, 7 3s are 21, so 3 upon 2, so answer राया minus 1, and 3 upon 2, तो यह था question, उमीद करती हूँ कि आपको अच्छे समझ आ गया होगा, अगर वीडियो हेल्फू लाओ तो आपने से करना है, like, share, and channel पर new है, तो subscribe कि यह बगार मच जाएगा, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए, अलाहाफेज,